जय श्री श्याम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। जो भी बच्चे अपने CA Foundation की जून 24 का रिजल्ट का वेट कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा, क्योंकि मैं रिजल्ट से रिलेटेड आप लोगों की जो कॉमन क्वेरीज है वो यहाँ आंसर करने वाली हूँ। तो तीन मेजर क्वेरीज बच्चों की रहती है। सबसे पहले Expected Result date, दूसरा है पास परसेंटेज एक्सपेक्टेड, और Grace Marks का क्या सीन है मैम ये बता दो। तो पहली चीज़ Expected Result date. एक चीज़ और, जो भी मैं बात बोलूँगी प्रूफ के साथ बोलूँगी, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगी। अगेन I am repeating, आप इसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करेंगे। Expected Result date क्या होने वाली है? अब बच्चों देखो, आपको पता है कि 28 जुलाई से एग्जाम फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं, नहीं पता है तो पता लग गया है अभी। सितंबर एग्जाम के लिए 28 जुलाई से एग्जाम फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं। अब ऑब्वियसली जो बच्चे जून 24 में एग्जाम दिए हैं उन लोगों को भी तो सितंबर में एग्जाम देने का मौका मिलना चाहिए। तो मेरे हिसाब से 28 जुलाई से पहले पहले रिजल्ट आ जाएगा। फिर भी हम मान के चल सकते हैं कि अकॉर्डिंग मतलब almost last week of July में आपका रिजल्ट आएगा। मेरा मानना है कि 25 से लेके आपका 28 तक के बीच में रिजल्ट आ जाना चाहिए, ठीक है, 25 टू 28 जुलाई, क्योंकि 28 जुलाई से आपके एग्जाम फॉर्म ओपन हो रहे हैं इसीलिए। तो जून 24 का Expected Result date मेरे अकॉर्डिंग है 25 टू 28 जुलाई, राइट। एक चीज़ और मैं बता दूं, बच्चों की कॉमन क्वेरी रहती है कि मैम अगर हमारा जून में एग्जाम क्लियर नहीं हुआ तो क्या हम सितंबर में एग्जाम दे सकते हैं? अगर आप एक रिजल्ट ऑब्वियसली इसके लिए पहले आना पड़ेगा, तभी तो आपको पता लगेगा आप एग्जाम दे पाओगे नहीं दे पाओगे, या एग्जाम देने की जरूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी। तो आप लोग एग्जाम, अगर आपका जून 24 का रिजल्ट में नेगेटिव आता है आप, तो आप सितंबर में एग्जाम दे सकते हो, प्रोवाइडेड आप 10 अगस्त से पहले पहले एग्जाम फॉर्म भर दो, ठीक है। चलिए उसके बाद दूसरा कॉमन क्वेश्चन रहता है बच्चों का कि मैम Expected परसेंटेज क्या रहेगा, कैसा रिजल्ट जाएगा। तो उसके लिए भी हमने एनालिसिस किया है, आप ध्यान से देखो। हमने पिछले कुछ अटेम्प्ट्स के यहाँ पे पास परसेंटेज आपके लिए लगाए हैं। जैसे अगर आप जुलाई 21 की बात करें तो हमारा Expected Pass percentage कितना था, मेल का था आपका 26% के आसपास, फीमेल का था 27%, एवरेज मतलब टोटल देखा जाए तो 26%, साढ़े छब्बीस परसेंट के आसपास पासिंग परसेंटेज था। उसके बाद आ जाते हैं हम अपना जून 22 पे। जून 22 में मेल्स पर एक्सपेक्टेड परसेंटेज था 25.52, फीमेल का 24.9499 और टोटल था 25.28%। उसके बाद नेक्स्ट हम आ जाते हैं अपना जून 23 की तरफ। इसके पहले हम बात कर लेते हैं एक बार दिसंबर 22 के बारे में। दिसंबर 22 में मेल्स 29.57, फीमेल 28.88 और टोटल था आपका 29.25।
जून 23 में क्या रिजल्ट था मैम? अगर 25.99, 23.80, 24.98 रेस्पेक्टिवली मेल फीमेल और टोटल का था। और इसी तरीके से दिसंबर 23 में रिजल्ट था मेल्स का thirty, thirty point one nine, female 29.77 और टोटल आपका 29.99। तो इन सभी रिजल्ट की परसेंटेज को ध्यान में रखते हुए ओवरऑल जो परसेंटेज हो सकती है मेरे अकॉर्डिंग वो है मेल्स के expected pass percentage 25 to 28 point something something के आसपास हो सकती है, फीमेल में 24 से लेकर 29% के आसपास हो सकती है, एंड टोटल एग्रीगेट देखा जाए तो 26 से आप मान सकते हो 29.8% के आसपास पास परसेंटेज बच्चों यहाँ पे रह सकती है इन जून 2024 exams. तो ये रहने वाली है आपकी Expected Pass percentage. ओवरऑल अगर एक शब्दों में बोला जाए तो 24 से लेके 29.98% तक आ सकता है आपका रिजल्ट। क्लियर? अब बच्चों आपने सोचा है कभी कि क्यों परसेंटेज इतना कम है? क्यों ऐसा है कि 1 लाख बच्चे अगर पेपर दे रहे हैं तो 75,000 फेल हो रहे हैं, एग्जाम्स क्रैक नहीं कर पा रहे हैं, वो भी बेसिक फाउंडेशन लेवल का एग्जाम। रीजन पता है क्या है? रीजन है कि बच्चों को ना कॉन्सेप्ट क्लैरिटी नहीं होती है। उन्हें लगता है कि फाउंडेशन लेवल ही तो है, थोड़ा थोड़ा पढ़ के चले जाएंगे, काम बन जाएगा, पर ऐसा नहीं होता है बेटा। और अब तो हम देख रहे हैं कि इंस्टीट्यूट आपके एग्जाम का लेवल थोड़ा सा इंक्रीज करता जा रहा है, तो अब तो कॉन्सेप्ट क्लैरिटी आपके लिए और भी ज़रूरी हो गई है। तो अगर आप लोग चाहते हो कि आपके कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए, वो भी एट बेयर मिनिमम प्राइसेस, तो आप लोगों के लिए ही इस सीए डे पे ग्रूमिंग एजुकेशन एकेडमी अपने सभी प्यारे स्टूडेंट्स के लिए लेके आया है CA Foundation OTT, एक बहुत ही बड़ा revolutionary change in the CA coaching industry. आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ है कि OTT प्लेटफॉर्म पे बच्चे को 100% कंटेंट दिया गया है इन सब्सक्रिप्शन मोड। तो just at the rate of 450 rupees per month आप 100% कंटेंट देख सकते हो चारों सब्जेक्ट का, और वो भी सिर्फ एक फैकल्टी नहीं, आपको मल्टीपल फैकल्टीज मिल रही हैं। तो I think इससे अच्छी चीज़ हो ही नहीं सकती है आपके कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करने के लिए और CA Foundation एग्जाम को अच्छे से क्रैक करने के लिए। All 4 subjects, 100% content just at rupees 450 per month. तो अगर आप लोग चाहते हो इस CA Foundation OTT के बारे में और जानकारी लेना, तो आप लोग हमारे हेल्पलाइन नंबर triple eight triple eight zero four zero two पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो बच्चों। Just drop a message there और आपके पास कॉल आ जाएगी फ्रॉम आवर एग्जीक्यूटिव्स, वो आपको गाइड कर देंगे अबाउट दिस OTT कोर्स. आपको जो भी पूछना आप पूछ सकते हैं वहाँ पे। तीसरा बड़ा क्वेश्चन जो हर बच्चे के मन में आता है कि मैम Grace Marks का क्या? अब क्योंकि आप लोगों का कहना है कि अब मैथ्स में क्वेश्चंस रॉन्ग थे, तो अब अगर ऐसे केस में इंस्टीट्यूट की तरफ से तो कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है, पर आप लोगों के लिए इंस्टीट्यूट ने एक ऑप्शन दिया है। 29 जून को ये नोटिफिकेशन आई थी बच्चों कि भाई अगर किसी भी बच्चे को अपने कोई भी बात इंस्टीट्यूट के सामने लानी है रिगार्डिंग एग्जामिनेशन, कोई आपको मिस्टेक मिलती है, कोई भी चीज़ रॉन्ग मिलती है पेपर में, कोई क्वेश्चन रॉन्ग मिलता है, ऑप्शन रॉन्ग मिलता है, कुछ भी आप पेपर के बारे में अपने कमेंट्स देना चाहते हो, अपने ऑब्जर्वेशन देना चाहते हो, तो आप लोग exam feedback at I C I dot in इस पे आप लोग मेल कर सकते हो, exam feedback at I C A I dot in, ठीक है। और या फिर आप स्पीड पोस्ट से एक लेटर भेज सकते हो जो कि 7 जुलाई तक पहुंचना चाहिए डिपार्टमेंट के पास, इस एड्रेस पे, जिसमें आप मेंशन कर सकते हो कि भैया कोई मिस्टेक थी पेपर में, ठीक है, आपको याद है वो क्वेश्चन की ये मिस्टेक थी, तो आप वो वहाँ पे मेंशन कर सकते हो क्वेश्चन नंबर के साथ, ठीक। क्या क्या डिटेल्स आपको बतानी होंगी, अपना नाम बताना होगा, रजिस्ट्रेशन नंबर बताना होगा, रोल नंबर बताना होगा, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर बताना होगा। ये सारी इन्फॉर्मेशन आप दोगे उस लेटर में, तभी आपकी जो बात है वो सुनी जाएगी, राइट। तो अगर आप लोग चाहते हो कि Grace Marks आपको मिले, क्योंकि बहुत बच्चे कह रहे हैं कि क्वेश्चन रॉन्ग था, तो आई होप क्वेश्चन रॉन्ग होंगे, तो अगर आप चाहते हो कि Grace Marks आपको मिले तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस फैसिलिटी का बेनिफिट उठाएंगे। और अभी टाइम है तो आप 7 जुलाई तक, आप स्पीड पोस्ट करोगे तो नहीं पहुंचेगा, तो फटाफट से आप लोग मेल कर दो और अपनी बात इंस्टीट्यूट के सामने रख दो। जितने ज़्यादा बच्चे अपनी बात इंस्टीट्यूट के सामने रखेंगे तो उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा, उतना ज़्यादा एफिशिएंटली और इफेक्टिवली आपकी बातों को सुना जाएगा और अकॉर्डिंगली Grace Marks के बारे में डिसीजन लिया जाएगा। तो ये थी सारी बातें एग्जाम से रिलेटेड। एग्जाम की Expected Result date मैंने आपको बता दी, अराउंड 25 से 28 के बीच में रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद मैंने आपको बताया है कि एग्जाम की पासिंग परसेंटेज क्या रहेगी। मोटा मोटा देखा जाए तो चौबीस चौबीस परसेंटेज, ट्वेंटी फोर से लेकर ट्वेंटी नाइन पॉइंट नाइन नाइन या नाइन एट परसेंट के परसेंटेज के आसपास पासिंग परसेंटेज रहेगी और Grace Marks आपको मिल भी सकते हैं। अब इंस्टीट्यूट की तरफ से क्लैरिफिकेशन नहीं है, जो 3 क्वेश्चंस आप लोग रॉन्ग बता रहे हो एक्चुअली में रॉन्ग होंगे तो आपको मार्क्स मिलेंगे। उसके लिए आपको क्या करना होगा, इंस्टीट्यूट को मेल कर दोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आई ईमेल आईडी मैंने आपको बता दिया, तो फटाफट से आप वीडियो देखें और इंस्टीट्यूट को as soon as possible mail कर दें ताकि आपके रॉन्ग क्वेश्चन का ड्यू क्रेडिट आपको मिल सके। तो आई होप ये वीडियो आपको बहुत यूजफुल लगी होगी, काफ़ी क्वेरीज आपके रिजॉल्व हो गई होंगी। अगर आप चाहते हो कि इस तरीके से आपकी क्वेरीज रिजॉल्व होती रहें तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि ऐसी छोटी छोटी बातें हम लोग आपके सामने लेके आते रहते हैं, तो बच्चों के मन में जो क्वेरीज, जो इतने सारे सवाल उठ रहे होते हैं तो उनके आंसर्स उन्हें मिल जाते हैं। तो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे, फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करेंगे। बच्चों कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे कि आपको वीडियो कैसा लगा। आज का सेशन एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच बच्चों, जय श्री श्याम।